नमस्कार दोस्तों, laxmikanth की 94th video में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन सी चीजों के बारे में बात करेंगे। Readjustment after each census, each census के बाद किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूएंसीज का री एडजस्टमेंट होता है, क्या डीलिमिटेशन कमीशन का रोल है, इसके बारे में बात करेंगे। Reservation of the seats for SCs and STs और First-Past-The-Post System. India में जो लोकसभा के इलेक्शंस में First-Past-The-Post System चलता है, इसके बारे में समझेंगे। तो थोड़ा सा ट्रिकी है यहाँ पे समझना, तो मैं आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जनरल क्वेरीज के जवाब दूंगा। साथ साथ टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाती है मेरे करंट के टॉपिक्स की, और चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए। हर Census के बाद ये लिखा है हमारे संविधान में कि एक रीएडजस्टमेंट होगा। क्यों होगा readjustment? For the allocation of seats in the Lok Sabha to the states and division of each state into territorial constituencies. देखिए, ये बोला गया है कि हर 10-10 साल के बाद Census होता है। आपको पता है Census होता है, हर 10 साल पे होता है। तो 2011 का Census हुआ, अभी इन प्रोसेस है 2021 के Census का डाटा आएगा, उसके बाद 2031, 41, 51, यानी 2011 के Census के बाद 2021 का Census जो कि अगले साल आएगा, फिर 2031 का Census, फिर 2041, 2051, 2061, 71, 81। तो इस तरीके से Census 10 साल के बाद आते जाते हैं। अभी बोला यह गया है कि हर 10 साल के बाद जो हमारे देश की आबादी है वो आबादी बदलेगी। अभी आबादी बदलेगी तो उस आबादी के बदलने के हिसाब से लोकसभा में सीटें भी बदलनी चाहिए, क्योंकि फिर भाई कुछ स्टेट्स ऐसे होंगे जहां पे लोगों की आबादी बढ़ चुकी होगी तो उनका लोकसभा में रिप्रेजेंटेशन बढ़ना चाहिए। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है कि भैया एक स्टेट के अंदर टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी को जिस तरीके से बांटा गया है उसमें भी कुछ चेंज आना चाहिए। तो बात यह है कि पार्लियामेंट को यहां पे अथॉरिटी दी गई है कि हर 10 साल के बाद, हर एक Census के बाद किस तरीके से एलोकेशन करनी है सीट्स की लोकसभा में, और किस तरीके से एक स्टेट के अंदर टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को बांटना है, यह प्रोसीजर पार्लियामेंट डिसाइड कर सकता है। और इसके लिए पार्लियामेंट ने समय-समय पे डीलिमिटेशन कमीशंस बनाए हैं। तो delimitation commission act 1952, delimitation commission act 1962, 1972, 2002 इसी पर्पस के लिए बनाए गए थे। मतलब हर 10 साल के बाद आपका Census आएगा और उस Census के हिसाब से लोकसभा में कितनी सीटें हैं और एक स्टेट के अंदर जो भी लोकसभा का अलॉटमेंट है वहां पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज को किस तरीके से आप डीलिमिट करोगे, इन सब चीजों के बारे में एक डिसीजन आएगा, ये बोला गया। लेकिन आप देखोगे कि forty second constitutional amendment act 1976 के थ्रू एक चीज करी गई और बहुत लॉजिकल चीज थी, यहां मैं बोलूंगा।
Forty second amendment act 1976। Forty second ninety amendment act 1976 के थ्रू ये बोला गया कि देखिए भाई, allocation of seats in the Lok Sabha to the states and division of each state into territorial constituencies till 2000 and 1971 language। यानी कि भैया 1971 के Census के बाद 1972 में एक डीलिमिटेशन कमीशन आया था और उस डीलिमिटेशन कमीशन ने बता दिया कि आपकी लोकसभा में कितनी सीटें, वहां पे 540, टोटल 552 सीटें बताई गई थी, 543 वैसे, और ये बताया 543 प्लस 2 मतलब 545 उस टाइम पे। और ये बोला गया कि अलग-अलग स्टेट्स में कॉन्स्टिट्यूएंसीज को किस हिसाब से डिसाइड किया जाएगा, उनकी टेरिटरी क्या-क्या होगी। लेकिन 1976 में जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसने एक अमेंडमेंट किया और ये बोला कि अब देखिए जो भी टोटल सीट एलोकेशन है आपका लोकसभा में, मतलब ओवरऑल लोकसभा में किस-किस स्टेट को कितनी कितनी सीटें दी गई हैं, अब ये 2000 ईयर तक हम रोक दे रहे हैं 1971 के लेवल के हिसाब से। ऐसा किया क्यों गया? ऐसे इसलिए किया गया क्योंकि देखिए अब अगर आप पॉपुलेशन के बेसिस पे लोकसभा में सीटें दे रहे हो और हर 10 साल के बाद इन सीटों को अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर रहे हो तो होगा क्या, कुछ राज्य की सरकारों को यह समझ में आएगा कि अगर हमको अपनी इंपॉर्टेंस को बढ़ाना है पार्लियामेंट में तो हमको अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाना होगा। इसके चलते बहुत सारे जो राज्य हैं वो अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाने वाले डिसीजंस लेने पड़ेंगे और ये इंडिया के लिए बहुत डेंजरस हो सकता है, क्योंकि इंडिया एक इतनी बड़ी कंट्री, आबादी वैसे ही इतनी ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं पॉपुलेशन को कंट्रोल करना जरूरी था। तो इस पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए एक पॉलिटिकल इंसेंटिव ना जाए हर 10 साल के बाद, इसके लिए सरकार ने क्या किया कि 1971 के बाद जो भी लोकसभा में सीटों का एलोकेशन किया गया था और जो भी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज बांटी गई तो उनको 2000 तक फिक्स कर दिया। बोला गया अब 25 सालों के लिए, यानी 1976 से लेकर 25 सालों के लिए कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे। तो 2000 तक तो देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन आप 2000 के बाद देखोगे ये जो बैन था ना रीएडजस्टमेंट पे, इसको 25 सालों के लिए और आगे बढ़ाया गया, यानी 2000 से लेके 2025 तक, यानी आप कह सकते हो अप टू 2026 तक। 1971 में जो आपका Census आया, उसके बाद 1972 में जो लिमिटेशन हुआ उसने क्या बोला, लोकसभा में टोटल 543 सीटें। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 ने क्या बोला कि भैया 2000 तक ये 543 सीटें ही रहेंगी। और बाद में जब आपका 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 आया तब भी यही बोला गया कि ये 543 सीटें 543 ही रहेंगी।
लेकिन आप देखोगे कि जो 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 आया दोस्तों, यहाँ पे एक चीज बोली गई। देखिए 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 ने बोला कि जो लोकसभा में जो 543 सीटें हैं जो कि 1971 के बाद नहीं बदली हैं, आप ये 2026 तक नहीं बदलोगे। लेकिन इन 543 सीटों को आपने अलग-अलग स्टेट्स को एलोकेट कर रखा है, जैसे कि आपने यूपी को 80 सीटें दे रखी हैं। अभी यूपी के अंदर जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उनको जब एडजस्ट करने वाली बात आई तो 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 ने बोला कि भाई आप उनको एडजस्ट कर सकते हो। यानी कि 84th amendment act 2000 also empowered the government to undertake readjustment and rationalization of territorial constituencies in the states on the basis of population figures of 1991 census. यानी यहां पे हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि देखो भाई ओवरऑल एक स्टेट को लोकसभा ने जितनी भी सीटें दे दी गई वो तो उतनी ही रहेंगी। अगर number of seats in Lok Sabha बढ़ रही हो तो तो बात है। जैसे कि प्रणब मुखर्जी ने एक समय पे बोला था कि भाई लोकसभा में जो टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स हैं आप उनको 1000 तक लेके जाओ। इस तरीके के बीच में कोई ना कोई लेजिस्लेटर डिमांड उठाता रहता है कि नंबर ऑफ मेंबरशिप है जो लोकसभा की, आप उसको बढ़ाओ। यहां सोचिए ओवरऑल जो 543, यहां पे मैं 543 आपके एंग्लो इंडियंस को हटा के बोल रहा हूं, ओके। तो ये जो 543 बोल लीजिए, 545 बोल लीजिए, 552 बोल लीजिए, कंपोजिशन ऑफ लोकसभा इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूं। तो जो टोटल कंपोजिशन है लोकसभा की ये तो चेंज हो नहीं रही है, ये तो उतना ही रहने वाली है, ठीक है ना। लेकिन इस कंपोजिशन को जिस तरीके से आपने स्टेट्स में बांटा वो भी उतना ही रहने वाला, तो 80 आपकी यूपी के पास रहेंगी, बाकी स्टेट्स को जितनी मिली उतनी ही रहेंगी। लेकिन ये जो 80 सीटें मिली यूपी को, इनके हिसाब से जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज आप यूपी में बांटोगे आप उसको बदल सकते हो। तो 84th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2001 ने बोला, 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 ने बोला कि आप एक काम करो, 1991 के पॉपुलेशन के Census के हिसाब से स्टेट्स के अंदर जो भी आपको कॉन्स्टिट्यूएंसीज का रीएडजस्टमेंट करना है, रैशनलाइजेशन करना है, वो आप कर लो। फिर उसके बाद आप देखोगे कि एक और एक्ट आएगा जिसका नाम था 87th अमेंडमेंट एक्ट 2003। इसने ये बोला कि आप कर सकते हो delimitation of constituencies on the basis of 2001 census और नॉट 1991 Census. चूंकि ये जो 84th अमेंडमेंट एक्ट आया था ये 2001 में आया था, तो 2001 में ही आया था और 2001 में Census भी आ गया। तो अब 2001 में जब Census आ ही रहा है तो 1991 के Census के हिसाब से क्यों कर रहे हो रीएडजस्टमेंट, 2001 के Census के हिसाब से कर लो। तो ये सुविधा दे दी सत्तासीवें अमेंडमेंट, 87th अमेंडमेंट एक्ट 2003 ने। और 87th अमेंडमेंट दो, एक्ट 2003 के हिसाब से फिर अलग-अलग स्टेट्स में जो भी लोकसभा की सीटें एलोकेट की गई थी उनका रीएडजस्टमेंट किया गया कॉन्स्टिट्यूएंसीज का, किसके बेसिस पे, 2001 के Census के बेसिस पे। तो इससे डुअल चीजें हो गई, एक तो रीएडजस्टमेंट भी हो गया, Census का इस्तेमाल भी हो गया, दूसरी जो total number of seats allocated थी लोकसभा को वो चेंज नहीं हुई, तो किसी भी स्टेट को ये इंसेंटिव नहीं मिलेगा कि वो अपनी पॉपुलेशन बढ़ाने में लग जाए अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए।
फिर बात करते हैं भाई reservation of seats for SCs and STs. देखिए हमारे देश में कम्युनल Representation था आजादी से पहले, अंग्रेजों ने कोई कसर नहीं छोड़ी, तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स ले लो, मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स ले लो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ले लो, सब में कम्युनल Representation दिया गया। फाइनली इंडिया जब आजाद हुआ दो टुकड़ों में बट गया, उसके बाद इंडिया के अंदर कम्युनल Representation के सिस्टम को हटा दिया गया। बट शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए सीटों को रिजर्व किया गया उनके पॉपुलेशन के रेशियो में। ओके, तो यहां पे यह बोला गया कि देखिए लोकसभा में जो सीटें हैं वो रिजर्व होंगी किसके लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए। अभी वो कौन से प्रोपोर्शन में रिजर्व होंगी इसको पता करना थोड़ा सा डेंजरस चीज है। तो आप क्या करो कि मान लो आप यूपी की बात करो, अभी यूपी में लोकसभा की 80 सीटें हैं, तो ये जो 80 सीटें हैं इनमें से कितनी एससी के लिए रिजर्व की जाएंगी, कितनी एसटी के लिए रिजर्व करी जाएंगी, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि एससी की टोटल पॉपुलेशन क्या है उत्तर प्रदेश में ओवरऑल पॉपुलेशन के कंपैरिजन में, और एसटी की टोटल पॉपुलेशन क्या है उत्तर प्रदेश में ओवरऑल पॉपुलेशन के कंपैरिजन में। तो ओवरऑल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं 80 लोग। तो एक स्टेट में और एक यूनियन टेरिटरी में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स की जितनी भी आप कह सकते हो कि पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन के प्रपोर्शन के हिसाब से उस स्टेट में सीटें रिजर्व की जाएंगी SC/ST के लिए। और ये जो SC/ST के लिए जो सीटें रिजर्व होती है ना, ये रोटेट होती रहती हैं। तो अगर आप लखनऊ कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात कर लो या यूपी में मोहनलालगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात कर लो, तो मोहनलालगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी हो सकता है कि किसी एक जनरल इलेक्शन में किसी एससी कैंडिडेट के लिए रिजर्व हो जाए, किसी एक एसटी कैंडिडेट के लिए रिजर्व हो जाए, या फिर वो जनरल सीट हो, ये हो सकता है यहाँ पे। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो सीटों का रिजर्वेशन है इसमें अभी पार्लियामेंट में भी दिया गया। उसके बाद अगर आप बात करो तो ओरिजिनली ये बोला गया था कि इस रिजर्वेशन को 10 साल के लिए चलाएंगे 1960 तक, लेकिन उसके बाद से आप देख सकते हो कि अब तक हर बार एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट को लाकर 10 साल के लिए इस रिजर्वेशन को आगे बढ़ा दिया जाता है। तो 2010 में आप कह सकते हो कि 95th अमेंडमेंट एक्ट 2009 लेके आया, और 95th अमेंडमेंट एक्ट 2009 ने जो 2010 में रिजर्वेशन खत्म होने वाला था इसको बढ़ा के कब तक बढ़ा दिया, 2020 तक। अभी 2020 वाला जो सिस्टम है जो ये खत्म होने वाला था रिजर्वेशन का पार्लियामेंट में SC/ST का, उसको 104th अमेंडमेंट एक्ट 2019 के थ्रू फिर से 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया। तो हर 10 साल में एक अमेंडमेंट एक्ट लाके इस रिजर्वेशन के प्रावधान को बढ़ा दिया जाता है। ओके, अब देखिए अगर कोई सीट किसी एससी मेंबर के लिए रिजर्व्ड है या एसटी मेंबर के लिए रिजर्व्ड है तो उसके लिए जितने भी वोटर हैं सब वोट डालेंगे, यानी यहां पे कोई कास्ट के बेसिस पे इलेक्टोरेट नहीं डिसाइड है। तो आप किसी भी धर्म के हो, किसी भी जाति के हो, किसी भी जेंडर के हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके यहाँ जो कैंडिडेट खड़ा है, चाहे वो जनरल कोटे से खड़ा है, चाहे वो SC/ST कोटे से खड़ा है, आप सब उसकी वोटिंग में अपना वोट डालोगे। ओके, और एक SC/ST को इस बात से किसी भी तरीके से डिबार नहीं किया जा सकता कि वो किसी जनरल की कोटी पे लड़ सके। तो एक जनरल कैटेगरी के कोटे पे भी एक SC/ST कैंडिडेट लड़ सकता है, बशर्ते उसको पार्टी का टिकट मिल जाए या वो एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट की तरह भी लड़ सकता है। तो यहाँ पे जो 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 था, this provided for refixing of the reserved seat on the basis of population figures of 1991 census as applied to the rationalization of general seats. Later, the 87th Amendment Act 2003 provided the refixing of the reserved seats on the basis of 2001 and 2000 and not 1991. क्या बोला जा रहा है? बस सिंपल बोला जा रहा है। 84th अमेंडमेंट एक्ट 2001 ने क्या बोला कि भाई देखो, आप कॉन्स्टिट्यूएंसीज को डिसाइड कर सकते हो, फिर से रीएडजस्ट कर सकते हो अकॉर्डिंग टू 1991 Census. और 1991 Census में जो अलग-अलग स्टेट्स में SC/ST का प्रोपोर्शन निकल के आ रहा था उस हिसाब से आप रिजर्वेशन करोगे। लेकिन फिर आ गया 87th अमेंडमेंट एक्ट 2003, और 87th अमेंडमेंट एक्ट 2003 ने बोला कि देखिए अब आप जो रैशनलाइजेशन कर रहे हो, जो रीएडजस्टमेंट कर रहे हो सीटों का, वो करो 2001 के Census के हिसाब से। अब 2001 के Census में ऑब्वियस सी बात है स्टेट वाइड जो SC/ST का डाटा है वो बदल गया होगा, प्रोपोर्शन बदल गया होगा। तो 2001 के Census के हिसाब से ही आप SC/ST की सीटों का रिजर्वेशन भी करो अलग-अलग स्टेटों में, ठीक है। तो 84th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट और 87th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, काफी सिंपल है। बस याद रखिएगा 84th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2001 की जब एंट्री होगी तो जो टोटल लोकसभा की सीटें हैं वो चेंज नहीं होंगी, लेकिन लोकसभा की सीटें अलग-अलग स्टेट्स में जो बांटी गई हैं उस स्टेट का जो इंटरनल टेरिटोरियल रीएडजस्टमेंट है वो होगा, और स्टेट के अंदर जो SC/ST कोटा को जो रिप्रेजेंटेशन दिया है उसको सेंस के, Census के हिसाब से चेंज किया जाएगा, बट जो ओवरऑल टोटल सीट्स है उनको नहीं चेंज किया जाएगा, ताकि पॉपुलेशन लिमिटिंग मेजर्स को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सके। और भैया फाइनली हम लोग आते हैं किस पे, First Past-The-Post System. भैया अगर आप लोकसभा, ये हमारी लोकसभा दिख रही है, लोकसभा में इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हो। अभी आप अगर बात करो राज्यसभा की, मैंने आपको बताया कि राज्यसभा के मेंबर्स को कैसे चुना जाता है, proportional representation by means of single transferable vote. और अगर आपको समझना है कि ये proportional representation by means of single transferable vote क्या है, तो आप प्रेसिडेंट वाली वीडियो देखिए जाके, जहां पे मैंने प्रेसिडेंट का मैनर ऑफ इलेक्शन बताया, वहां पे जाके देखिए, आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि proportional representation by single transferable vote किसको बोलते हैं। तो भले ही राज्यसभा के लिए Proportional Representation वाले सिस्टम को इस्तेमाल किया गया, लेकिन लोकसभा के लिए territorial representation First Past-The-Post System को इस्तेमाल किया गया। अब यहां पे हमारे लिए यह बात करना जरूरी है कि ऐसा क्यों किया गया। टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन के अंदर क्या होता है कि लेजिस्लेचर में एक ज्योग्राफिकल एरिया के लिए कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। 1961 से पहले एक ज्योग्राफिकल एरिया यानी एक टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए एक से ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव कुछ केसेस में होते थे, बट 1961 के बाद एक टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी को एक मेंबर रिप्रेजेंट करता है और एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होगा, जिसको बोला जाएगा सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी।
इस सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए जब वोटिंग डलवाई जाएगी, जो candidate majority of the votes लेके आएगा उसको इलेक्ट माना जाएगा। तो ये जो सिंपल मेजॉरिटी सिस्टम है रिप्रेजेंटेशन का, ये पूरे इलेक्टोरेट को रिप्रेजेंट नहीं करता। मैं बताता हूं कैसे। मान लीजिए मोहनलालगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी की वोटिंग में पड़े 100 वोट। अभी इन 100 वोटों में से 40 वोट मिले आपके बीजेपी को, 35 वोट मिले आपके कांग्रेस को, तो कितने हो गए आपके? 75 हो गए। और 25 वोट आपके बटे किसके पास? बीएसपी, बहुजन समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी को। तो यहां पे मेजॉरिटी किसके पास आ गई? बीजेपी के पास आ गई। लेकिन क्या बीजेपी के पास प्रॉपर मेजॉरिटी है? क्योंकि अगर 100 लोग वोट डाल रहे हैं तो प्रॉपर मेजॉरिटी कम से कम 50 की होनी चाहिए, लेकिन बीजेपी की कैंडिडेट को 40 ही मिले हैं। तो अगर मोहनलालगंज की कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोट हुआ, बीजेपी का कैंडिडेट 40 लेके गया, कांग्रेस 35 लेके गया, बीएसपी सपा केवल 25 ही लेके जा पाए, तो यहां पे जीत कौन जाएगा? बीजेपी का कैंडिडेट। ये एक अलग बात है कि इस बीजेपी के कैंडिडेट को इस 100 के 50 से भी ज्यादा वोट नहीं मिले हैं, बट वो फिर भी जीत गया है क्योंकि उसके पास एक मेजॉरिटी है। तो यहां पे आप देखिए, ये जो बीजेपी का कैंडिडेट जीता है ना 40 वोट लाके, ये पूरे इलेक्टोरेट को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। बहुत सिंपल चीज है, ठीक है ना। ये 40 वोट लेके आया है तो यानी 60 लोग ऐसे थे जो ये नहीं चाहते थे कि ये कैंडिडेट जीते, बट फिर भी ये जीत गया। क्यों? क्योंकि यहां पे जिसके पास कंपैरेटिवली सबसे ज्यादा वोट होंगे वो जीत जाएगा। तो ओवरऑल ये जो 40 वोट लाने वाला जो पर्सन है, इसको बाकी 60 का रिप्रेजेंटेटिव नहीं माना जा सकता। तो ये एक कमी बताई जाती है आपका First-Past-The-Post System की, जो आपके टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी लोकसभा के इलेक्शन के लिए चुना जाता है। अभी इस तरीके के डिफेक्ट्स को पूरा करने के लिए आप Proportional Representation के सिस्टम को लेके आ सकते हो। Proportional Representation के सिस्टम में इन तरीके के डिफेक्ट्स को हटाया जा सकता है। बट प्रॉब्लम बात यह है दोस्तों कि Proportional Representation में आप पॉपुलेशन के हर हिस्से को रिप्रेजेंटेशन तो दे दोगे, लेकिन उसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स एसोसिएटेड है। पहली बात तो Proportional Representation System ही थोड़ा ट्रिकी है। दो तरीके के होते हैं आपके Proportional Representation System. एक होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, जो कि प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और राज्यसभा में इलेक्शंस में इस्तेमाल होता है, और दूसरा होता है लिस्ट सिस्टम। अभी दोनों को समझाना भी अपने आप में एक बड़ी बात है, तो उनका समझाना तो अभी आप भूल ही जाओ। तो दो तरीके के Proportional Representation है, एक हो गया सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, एक हो गया लिस्ट सिस्टम। राज्यसभा के मेंबर्स का इलेक्शन सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से होता है। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो इलेक्शन होता है वो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से होता है। प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट का सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से होता है। जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहस चल रही थी तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इस बात को पॉइंट आउट किया गया कि भैया ये जो First-Past-The-Post System लेके आ रहे हो ये तो गड़बड़ है, यहां तो जो रिप्रेजेंटेटिव चुन के आएगा वो पूरे इलेक्टोरेट को रिप्रेजेंट ही नहीं करेगा। लेकिन बात यह है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने लोकसभा के लिए Proportional Representation को नहीं चुना, उसका रीजन क्या है? पहली बात तो देखिए, हमारे देश के जो लोग हैं वो इतने लिटरेट नहीं है कि वो इतने कॉम्प्लेक्स सिस्टम को समझ पाए कि हाँ भाई एक आदमी ने पहले चॉइस पे पहले का नाम लिया, दूसरे चॉइस पे दूसरे का नाम लिया, तीसरे चॉइस पे तीसरे का नाम लिया, इसकी काउंटिंग हुई। तो यहाँ पे पहली बात तो देखिए आज के डेट में दोस्तों पैसे कितना हद तक आपकी वोटिंग पैटर्न को अफेक्ट करता है। किसी को एक दारू का खंबा दे दो तो वो वोट फेवर में दे देगा। हालांकि अब ऐसा हर जगह नहीं होता है, लेकिन यूपी बिहार के बिल्कुल ठेठ गांव में आज भी ऐसा होता है। ओके, वो धीरे धीरे चीजें सुधर रही हैं, ऐसा नहीं है कि हमेशा ऐसी ही रहेंगी। तो हम कहीं ना कहीं हमारे देश का जो लिटरेसी लेवल है, चाहे वो पॉलिटिकल लिटरेसी हो चाहे वो एकेडमिक लिटरेसी, वो कम है। तो भैया Proportional Representation के सिस्टम को समझ पाना एक बड़ी चीज है। उसके बाद दूसरी चीज ये है कि देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम और गवर्नमेंट में वैसे ही ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं। अगर Proportional Representation के सिस्टम को आप ले आओगे तो और पॉलिटिकल पार्टी आने लगेगी, क्योंकि अब इन पॉलिटिकल पार्टी को पता चल जाएगा कि Proportional Representation में अगर उनके पास बहुत थोड़े वोट भी हैं तो उन बहुत थोड़े वोट के दम पे वो थोड़े वोट ले जाएंगे। पता है क्या होता है Proportional Representation में? आपको एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में मान लीजिए अगर 50 लाख वोटर हैं तो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में अगर 10 सीटें अलॉट कर दी जाएंगी। अब ये 50 लाख वोटर में जिस प्रोपोर्शन में वोट आएंगे उस पॉलिटिकल पार्टी को उस प्रोपोर्शन में 10 सीटें दे दी जाएंगी। तो ये थोड़ा डेंजरस हो जाता है। ये जो Proportional Representation System होता है ये पॉलिटिकल पार्टीज को मल्टीप्लाई कर देता है, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट में इंस्टेबिलिटी आ जाती है। तो Proportional Representation System के बहुत से डीमेरिट्स है। पहली बात तो बहुत महंगा है, दूसरी बात लोगों को समझ में आएगा नहीं, तीसरी बात Proportional Representation System में First-Past-The-Post System आप कर नहीं रहे हो। तो भैया एक टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी जिसमें 50 लाख वोटर्स हैं और आपने वहां पे 10 मेंबर्स को एलोकेट किया, तो ये 10 सीटें 50 लाख में जो भी पॉलिटिकल पार्टीज होंगी, जितने भी उनके प्रोपोर्शन ऑफ वोट सिक्योर्ड होंगे, उसके हिसाब से 10 सीटें बढ़ जाएंगी। तो यहां पे बाई इलेक्शन का स्कोप नहीं है, क्योंकि इलेक्शन एक ही बार होगा और Proportional Representation के हिसाब से जो भी कैंडिडेट चुन गया वो चुन गया। अभी बीच में कोई कैंडिडेट मर गया तो बाई इलेक्शन कराने का कोई भी सीन यहाँ पे नहीं है। दूसरी बात, जो वोटर और रिप्रेजेंटेटिव के बीच में इंटीमेट कॉन्टैक्ट होता है वो टूट जाएगा। कभी-कभी होता है ना कि किसी एक पर्टिकुलर इलाके में एक आदमी ने बहुत अच्छा काम किया होता है, तो उस पर्टिकुलर इलाके के लोग उस आदमी को बहुत पसंद करते हैं और उसको वोटिंग में जिताते हैं। लेकिन अब यहां पे एक इंडिविजुअल नहीं लड़ेगा, अब यहां पे एक पॉलिटिकल पार्टी लड़ेगी, क्योंकि उस पॉलिटिकल पार्टी जितने भी वोट को सिक्योर करेगी उसके हिसाब से उस पॉलिटिकल पार्टी को उन सीटों को एलोकेट कर दिया जाएगा। ये होता है Proportional Representation में। तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में जहां बहुत सारे लोग वोट डाल रहे हैं वहां पे कुछ नंबर ऑफ सीटें एलोकेट कर दी जाएंगी और उन नंबर ऑफ सीटों को जितना भी उन पॉलिटिकल पार्टी ने वोट जीता है उसके प्रोपोर्शन में बांट दिया जाएगा। तो यहां पे किसी एक पर्सन का ऑरा नहीं चलेगा, किसी एक पर्सन का अच्छा काम है ग्राउंड पे वो नहीं चलेगा। यहां पे ग्रुप इंटरेस्ट प्रमोट होगा, माइनॉरिटी थिंकिंग प्रमोट होगी। तो एक पॉलिटिकल पार्टी जो छोटा सा ग्रुप ऑफ वोटर्स को कमांड करती है वो इस बेसिस पे इलेक्शन लगेगी कि चलो हमको बस एक दो वोट तो आ ही जाएंगे, तो वहां पे पॉलिटिकल पार्टी की चलेगी, एक इंडिविजुअल की नहीं चल पाएगी।
तो वो इंडिविजुअल्स जो सही में ग्राउंड लेवल पे अच्छा काम करते हैं पॉलिटिक्स में, उनको यहाँ पे डिस्करेजमेंट मिलेगा। पार्टी सिस्टम बहुत इंप्रूव होगा, वोटर की जो कीमत है यहाँ पे वो कम होगी। तो ये Proportional Representation के कुछ नुकसान है। ठीक है दोस्तों, First-Past-The-Post System यहां पे हमने खत्म किया। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे duration of the two houses के बारे में। Thank you for watching. Please इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Have a great day, good bye.